हेलो फ्रेंड आसा करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे आज की वीडियो में हम लोग यह 4K T96 4K Android TV बाॉक्स का भीको को फैसे का चक्रफ इस प्रॉपब्लम है मतलब यह फैस से इस नहीं कश ब्रॉपर हो रहा है और नहीं कुछ इसमें आगे सब भरता है तो आज हम लोग स्व्रॉफ करेंगे उस के जो प्रॉप्लम है उसको federal रेशाट कैसे किया जा है और यह फैसे अस बैसे स्टार्त आ इससे हमें motivation मिलती है इस तरह की वीडियो बनाने के लिए और आपको lifetime free में इस तरह की वीडियो देखने को मिलेगी वीडियो को subscribe करने के साथ साथ like, share and comment भी जरूर करें चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना कोई देरी किये यह T96 Mars 4K Android TV box है इसका जो variant है 2GV RAM और इसमें जो एक AV jack दिया रहता है अब देखेंगे left side में रहता है उसमें हम लोग कोई भी एक stick या फिर कोई stick के द्वारा हम लोग उसमें प्रेस करेंगे तो वो reset button होता है और जैसे ही सबसे इसमें ध्यान रखना है कि power का plug तभी अब देंगे जब button वो दबा हो रहा है जैसे ही दबता है तो वह देखिए यह रेजिस्टार्ट हो जाता है और फैक्टरी रिसेट जो इसका वो डैलर आ जाता है अब इसमें option देखिए आपको देख रहा होगा remote का या factory रिसेट करने का तो मेरे वाले कि इसमें एक problem यह आ रहा था कि जो remote के दौरा इसमें हम लोग menu select कर सकते हैं उपर नीचे कर सकते थे मगर मैं remote इसमें काम नहीं कर रहा है तो हमें एक mouse का use करना है mouse लगाना है USB port में जिसके तुरू हम लोग इसका menu select करेंगे देखिए हमार remote काम नहीं कर रहा है इसमें remote से मुझा दबा रहा है तो कोई भी काम नहीं हो रहा है तो हम mouse का use करेंगे मगर mouse में क्या होता है कि यह बहुत fast चलता है स्कॉल कर रहा है देख सकते हैं इसमें ध्यान से करना है ज्यादा स्कॉल फास्ट हो रहा है तो धीर धीर हमें option को select करना है इसमें देखिए factory reset का option आपका पांच वह नमबर पर आ रहा है तो वह अला option को हम लोग select करेंगे mouse के थूरू उसके बार okay करेंगे कि इसमें problem यही आ रहा है कि यह जो mouse है बहुत fast उपर नीची कर रहा है तो इसको gently धीरे-धीरे हमें वह option पर लेके आना है factory reset वाले option पर जैसे वह factory reset वाला option पर आ जाएगा तो हमें left वाले जो click है वसको click किये अभी yes या no का option पूछ रहा है यह हमें वह delete करना है या नहीं करना है तो yes हम लोग करेंगे इसमें जैसी हमने yes किया यह देखे एरेजिंग करने लगा सारा जो इसमें factory reset का process होने लगा इसमें जो data है पुराना वाल जितना भी data था वो rearrange कर देगा और factory से जैसे यह invite box नया में आता है वैसा आ जाएगा यह देखे process बहुत जल्ली complete हो चुका है अब जैसे ही यह process complete हो जाता है तो हमें क्या करना है कि एक बार इसको reboot कर देना है मतलब कि restart कर देना है एक बार system को हम उसके लिए हमारे देखे ऊपर में मेनू अब दीख रहा होगा reboot system now का option है तो हम उसको जो icon है उसको वहां पर लिखे जाएंगे और उसको select करेंगे देखे काफी fast होड़ा है mouse से करने में थोड़ा से problem हो रहा है मगर कुछ लोग के case में mouse काम करता है यह remote काम करता है तो remote से कर माउस से करने में थोड़ा problem आता है mouse का यूज तभी करेंगे जब हमारा remote जो है इसमें support ना करे यह system reset करने में तो देखे अभी हमारा हम option पर जाते हैं फार्स्ट ओले option पर अब यह system restart हो रहा है यह start restart हो चुका है अब देखे कि यह problem हमारा solve होता है कि नहीं आगे यह T96 का जो लोगो आ रहा है इसके आगे process बढ़ता है यह नहीं बढ़ता है क्योंकि यह problem इस box में यही था कि यह आगे बढ़ता नहीं था आगे का process तो बढ़ गया है और इसका main interface से वो आता ही नहीं था तो इसके चलते यह TV काफी दिन से पढ़ा हुआ था यह ठीक नहीं हो रहा था तो इसका solution यह है factory reset करने के बाद most probably यह ठीक हो जाता है और ना तो फिर इसमें OS phase से डालना पड़ता है तो इस वीडियो में हम लोग देखें यह कि factory reset इसे कैसे किया जाता है तो कि बहुत लोगों को पता नहीं है कि इसको factory reset कैसे करते हैं क्योंकि जब interface स्टार्टी नहीं होगा तो आपको इस तरह से manually करना पड़ेगा देखें यह हमारा interface से start हो चुका है और इसमें सारा option आ रहा है YouTube और जितने भी app के option है वो आ रहा है इसका interface से start हो गया है इसमें जो problem था वो ठीक हो गया है यह देखें हमारा YouTube भी खुल गया है और यह properly काम कर रहा है thank you for watching my channel